नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता ही है 21 सितंबर से नवरात्र प्रारंभ होने वाले हैं। नवरात्र के हर दिन माँ दुर्गा के अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। इनकी पूजा विधि भी अलग अलग होती है। नवरात्र का पहला दिन माँ शैलपुत्री, दूसरा दिन माँ ब्रह्मचारिणी, तीसरा दिन माँ चंद्र घंटा, चौथा दिन माँ कुष्मांडा, पांचवा दिन माँ स्कंद माता, छठा दिन माँ कात्यायनी, सातवां दिन माँ कालरात्रि, अष्टमी का दिन महागौरी का और नवमी के दिन माँ सिद्धदात्री की पूजा की जाती है। ये नवरात्र आपके लिए बेहद लाभकारी साबित भी हो सकते हैं यदि आप माँ की पूजा करते वक्त नवरात्र के हर दिन के मुताबिक रंगों के कपड़े पहने तो। जी हाँ दोस्तों, माँ की पूजा में रंगों का विशेष महत्व है। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस दिन कौन सा कपड़ा पहनना शुभ होगा आपके लिए। दोस्तों, नवरात्र के पहले दिन पीला कपड़ा पहनना आपके लिए बेहद शुभ होगा। वहीं दोस्तों, नवरात्र के दूसरे दिन हरे रंग का कपड़ा आपको लाभ देगा। हरा रंग शांति का प्रतीक होता है। यह रंग मनुष्य को किसी भी परिवेश से जूझने का आत्मबल प्रदान करता है। हरा रंग मनुष्य में मित्रता बढ़ाने में सहायक भी होता है। तीसरे दिन ग्रे कलर का कपड़ा पहनना आपके लिए शुभ साबित होगा। वहीं दोस्तों, चौथे दिन सफलता और शालीनता को दर्शाता नारंगी रंग का वस्त्र पहने तो आपके लिए बेहद शुभ साबित होने वाला है। दोस्तों, नवरात्र के पांचवें दिन सफ़ेद रंग का कपड़ा पहनना आपके लिए अच्छा रहेगा। इस रंग की धार्मिक मान्यता भी है कि ब्रह्मा जी को सफ़ेद रंग बेहद प्रिय है, जो इस बात को प्रमाणित करता है कि ब्रह्मा अर्थात ईश्वर सभी लोगों के प्रति समान भाव रखते हैं। सफ़ेद रंग पारदर्शिता और कोमलता का भी प्रतीक होता है। दोस्तों, नवरात्र के छठे दिन माँ कात्यायनी का दिन होता है। इस दिन लाल रंग का कपड़ा पहना जाए तो बेहद आपके लिए शुभ साबित होगा। यह रंग सफलता, उत्साह, शक्ति, सौभाग्य और ताकत को दर्शाता है। जिन लोगों को यह रंग पसंद होता है वे विशाल हृदय के स्वामी, उदार, उत्तम व्यक्तित्व वाले लोग होते हैं। वहीं दोस्तों, सातवें दिन नीला रंग आपके लिए शुभ रहेगा। मनोविज्ञान के अनुसार नीला रंग दृढ़ता, साहस, शौर्य के साथ गंभीरता को भी दर्शाता है। वहीं दोस्तों, नवरात्र के आठवें दिन यानी अष्टमी के दिन गुलाबी रंग पहनना शुभ रहेगा। गुलाबी रंग सौभाग्य का प्रतीक होता है। गहरा गुलाबी रंग स्त्रीत्व और उत्सव को दर्शाता है। दोस्तों, बैंगनी रंग नवमी के लिए बेहद शुभ रंग माना जाता है। ये रंग शक्ति और विलासिता को दर्शाता है। बैंगनी रंग ठंडे प्रभाव का रंग होता है। इस रंग से गुस्सा और चिड़चिड़ापन कम हो जाता है, जो घर में सुख शांति को बढ़ाते हैं।
तो दोस्तों, आप भी इस नवरात्र माँ की पूजा करते वक्त इन रंगों के हिसाब से कपड़े पहने तो आपको भी मनोवांछित फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, जो भी भक्त या वीडियो देखे, नीचे कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखे। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।